हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आप सभी का स्वागत episode number 4, 30 minute one chapter one concept, and I am very sure आप लोगों को इस सीरीज में बहुत मजा आ रहा होगा because 30 मिनट के अंदर हम बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर पा रहे हैं। सो, अगर आपको याद हो तो सेशन 3 के अंदर हम लोगों ने रिवाइज किया था ISSUE OF DEBENTURE part 1, जिसमें हम लोगों ने ISSUE OF DEBENTURES के कितने तरीके हो सकते हैं उनको डिस्कस किया था, and still some part is left with that chapter, और आज हम उस 30 मिनट के अंदर उस पार्ट को कवर अप करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर मैं आपको बताऊं कि इसके अंदर जो एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा बचा हुआ है that is terms of issue. Terms of issue का मतलब क्या होता है बेटा कि जब भी कोई कंपनी डिबेंचर्स इशू करती है तो at the time of issuance उसको बताना पड़ता है कि फ्यूचर में रिडम्पशन कैसे होगा, लाइक रिडम्पशन पार पे होगा, रिडम्पशन प्रीमियम पे होगा, रिडम्पशन डिस्काउंट पे होगा। हालांकि प्रैक्टिकली कभी भी रिडम्पशन डिस्काउंट पे नहीं होता है, बट कई बुक्स उसको कंसिडरेशन में ले लेती है। लेकिन रियल लाइफ में अगर हम देखते हैं तो रिडम्पशन या तो पार पे होता है या प्रीमियम पे होता है। सो, सवाल यहां पर यह है कि इन केस अगर at the time of issuance क्या ये पता चल जाए कि अगर हमें फ्यूचर में कोई लॉस होने वाला है, तो अगर आपको याद हो तो क्लास इलेवेंथ के अंदर प्रिंसिपल ऑफ प्रूडेंस आपने पढ़ा होगा। प्रिंसिपल ऑफ प्रूडेंस कहता है कि अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में कोई लॉस होने वाला है तो उसको भी आप अभी के अभी प्रोविजनिंग करो। तो वो प्रोविजनिंग कैसे की जाएगी ये टॉपिक हमें ये सिखाएगा, बस इतनी सी बात है। इसका मतलब प्रिंसिपल ऑफ प्रूडेंस यानी कि फ्यूचर में रिडम्पशन की वजह से अगर कोई लॉस है तो उसको कैसे आपको आज इनकॉर्पोरेट करना है, बस वो हम इस टर्म्स ऑफ इशू के कॉन्सेप्ट में सीखेंगे। तो जब हम टर्म्स ऑफ इशू का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं ना, तो इसके अंदर कुल मिलाकर वैसे तो 9 केसेस बाई बुक्स लिखती हैं, बट प्रैक्टिकली 6 ही केस होते हैं। अब वो 6 केस कैसे बनते हैं आराम से देखेंगे। आप सोच के देखो कि इशू कैसे हो सकता है। चलो बताओ। देखो कोई भी चीज या तो इशू पार पे होती है, या फिर इशू एट प्रीमियम हो सकती है, या फिर इशू एट डिस्काउंट हो सकता है। मैंने पहली सेशन के अंदर आपको बता दिया था कि शेयर्स डिस्काउंट पे इशू नहीं होते, but yes debenture can be issued at discount also. अब आप सोच के देखो क्या इसके साथ दो पॉसिबिलिटी जुड़ सकती हैं, redemption at par and redemption at premium. मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर मैं इसके अंदर तीसरा केस जोड़ दूं रिडम्पशन एट डिस्काउंट, तो क्या एक के साथ तीन केस बन सकते हैं? And that is why I said कि बुक्स में 9 केसेस भी दिख जाते हैं। ठीक है, यहां पर इशूड एट प्रीमियम और रिडम्पशन पार पे, या फिर redemption at premium, issued at discount, redemption at par and redemption at premium. Now try to understand क्या we have total 6 cases जहां पर हम लोगों को समझना पड़ेगा कि इशू के समय पे हमें एंट्री कैसे बनानी है अगर इनमें से कोई भी केस आपको पेपर में देखने को मिलता है तो बस दैट्स इट। अगर वो आपको आ गया तो कंसेप्ट इज ओवर। क्लियर है? ठीक है सर। सर अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, हर केस को मैं अलग-अलग तरीके से समझाऊंगा, तो बड़े आराम से देखना है आपने। सबसे पहले केस ले लेते हैं कि इशू तो किया गया पार पे, ठीक है, सपोज करो 12% डिबेंचर 100 रुपए ईच, ठीक है जी, 12% डिबेंचर 100 रुपए ईच आप लोगों ने इशू करा। जस्ट एक सेकेंड जरा मैं स्क्रीन का ना वो चेंज कर देता हूं, मजा नहीं आ रहा इस पे, वन सेकेंड। यस, अब इधर देखेंगे जरा सारे, तो जो मेरा केस 1 बनता है ना वो क्या है बेटा कि हमने इशू तो कर दिया पार पे, सपोज करो 12% डिबेंचर हम इशू कर रहे हैं 100 रुपए ईच एट पार, ठीक है, और साथ में मैं लिख रहा हूं रिडम्पशन भी कैसे हुई है एट पार। अब आप इमेजिन करो इशू भी पार पे हुआ, रिडम्पशन भी पार पे हुआ। दोस्तों अगर दोनों चीजें पार पे हो रही हैं तो पहले तो गोल्डन रूल समझ लीजिए, आप रिडम्पशन को इग्नोर करो, सिर्फ इशू की एंट्री पास कर दो। और ये मैंने बहुत अच्छे से क्या सेशन 1 में सिखा दिया था। कौन बताएगा? Sir it's very simple, bank debit to, sir मैं डायरेक्ट डिबेंचर में डाल सकता हूं? बिल्कुल सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। To debenture application, debenture application to percentage debenture ना करके क्या आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है जी, तो यहाँ पे हमने 100 रुपए यहाँ पे मेंशन कर दिया। तो this is the entry when we issued debenture, वो भी एट पार, खत्म हो गया। ठीक है सर, अब यहाँ पे वर्ड आ रहा है रिडम्पशन इज एट पार। अब आप सोच के देखो, अगर रिडम्पशन पार पे है तो फ्यूचर में आपको कोई लॉस नहीं हो रहा, तो जब फ्यूचर में कोई लॉस नहीं हो रहा तो उसकी कोई प्रोविजनिंग भी नहीं करनी, दैट्स इट, फिनिश। तो बस ये खत्म हो गया कॉन्सेप्ट, समझ आया? कुछ नहीं करना। लेकिन अगर यहीं पर सपोज करो मैं क्वेश्चन में चेंज कर देता कि इशूड तो पार पे है, वही सेम 12% डिबेंचर 100 रुपए ईच, और आगे लिख देता रिडम्पशन है at premium of 10%, redemption is at premium of 10%। Now this is very important point. Issue par पे है but redemption is at premium of 10%। तो पहले गोल्डन रूल इशू की एंट्री आप पास करेंगे same, bank debit to परसेंटेज डिबेंचर, ठीक है जी। पहले तो हमने ये पास कर दिया। अब आप मुझे बताओ as per principle of prudence, अगर आपको फ्यूचर में कोई लॉस हो रहा है तो क्या उसकी प्रोविजनिंग आज ही आपको करनी है? तो सोच के देखो, रिडम्पशन अगर प्रीमियम पे है, मान लो पांच साल बाद है, तो क्या हमें पांच साल बाद दस परसेंट एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, which is a loss to me. तो हंड्रेड रुपीज का टेन परसेंट, दस रुपए का लॉस जो आया, तो क्या उसकी प्रोविजनिंग कर देंगे? Loss on issue debit to premium on redemption by ten rupees. बस इसका मतलब बस एक साइड पे ना एंट्री नोट कर लीजिए कि loss on issue debit to premium on redemption. ये आपको एक एंट्री याद रखनी है कि आपको इस एंट्री को इंसर्ट कर देना है अपनी एंट्री के अंदर, सो that आप लोगों का पूरा का पूरा एंट्री क्रिएट हो जाए। क्या समझ आ गया? वेरी सिंपल यार, बहुत सिंपल है। Loss on issue debit to premium on redemption को इंसर्ट करना है कब? जब भी रिडम्पशन एट प्रीमियम होगा। अगर मान लो रिडम्पशन पार पे है तो कुछ नहीं करना, खाली इशू की एंट्री करके छोड़ दो। ओ my God, it's very simple. Sir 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 एक और बताना। देखो सपोज करो इशूड हो रहा है एट डिस्काउंट, सपोज करो बारह परसेंट डिबेंचर सौ रुपए ईच, अपन इशू करेंगे दस परसेंट डिस्काउंट पे, ठीक है सर। फिर वो आगे लिखता है रिडम्पशन कैसे हुई है, पार पे। ये सबसे इजी केस हो जाता है। जब मैं बोलता हूँ रिडम्पशन एट पार तो आपको फोकस ही कुछ नहीं करना, सिर्फ इस पे फोकस करना है। मुझे बताओ बैंक डेबिट टू बारह परसेंट डिबेंचर, यही करेंगे क्योंकि डिस्काउंट पे हो रहा है, तो डिस्काउंट ऑन इशू डेबिट, ठीक है। सौ रुपये वाली चीज नब्बे में इशू करो, दस रुपये का डिस्काउंट, खत्म। क्योंकि रिडम्पशन पार पे तो कुछ नहीं करना। वाओ, सो इन इजी। ऐसे ही दोबारा देखना, इशूड एट डिस्काउंट बारह परसेंट डिबेंचर सौ रुपये ईच एट टेन परसेंट, और आगे लिखते हैं redemption is at premium of ten percent. अब यहां पे सोच के बताओ, पहले तो इशूड एट डिस्काउंट की एंट्री, तो पहले तो आप लिख लो, दिमाग ही मत लगाओ ना, खाली इशू की एंट्री तो आपके खून में है बेटा, सेशन वन में करा दी थी मैंने। अब क्योंकि रिडम्पशन प्रीमियम पे है तो एक एंट्री को उठाओ यहां इंसर्ट कर दो। कौन सी वाली entry sir? Loss on issue debit to premium on redemption दस रुपए से। अब कई किताबें क्या करती हैं पता है, इन दोनों को लॉस ऑन इशू का नाम देके ट्वेंटी लिख देती है। आप अलग अलग लिखोगे तो भी चलेगा। कई बुक्स क्या करती हैं, दोनों को ज्वाइंटर लगा देती हैं और एक ही नाम लिखकर टेन प्लस टेन उसके सामने ट्वेंटी लिख देती है। क्या सबको क्लियर है? बट अगर आप ऐसे करते हो तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिस इज परफेक्टली फाइन। ठीक है जी, लॉक कर दे इसको। ठीक है सर। <clears throat> सर और क्या बन सकता है? सपोज करो इशूड जो है वो एट प्रीमियम है, मान लो बारह परसेंट डिबेंचर सौ रुपये each at premium of five percent and let's say redemption is at premium of two percent. Suppose premium वाला ही केस लेते हैं, क्योंकि अगर रिडम्पशन पार पे फिर तो कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है। पहले मुझे इस पे फोकस करके बताओ सर। देखिए, क्योंकि हम पांच प्रतिशत प्रीमियम पे इशू करने जा रहे हैं तो हमें कुछ नहीं करना, यहां पे लिखना है एक सौ पांच, सौ और पांच, खत्म। सौ रुपए वाला पांच परसेंट प्रीमियम यानी कि एक सौ पांच रुपए में डिबेंचर के आगे सौ, प्रीमियम के आगे पांच, redemption at premium of two percent, entry को इंसर्ट करो, लॉस ऑन इशू डेबिट दो रुपए से, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन दो रुपए से, खत्म। बस इस एंट्री को उठाओ डाल दो, loss on issue debit to premium on redemption. क्या मेरी बात सबको समझ आ गई? वेरी गुड। लो जी खत्म हो गया ये हमारा, लॉक कर दे इसको, बोलो जल्दी बोलो। ठीक है, टर्म्स ऑफ इशू खत्म। अब आ जाते हैं बेटा अगले कॉन्सेप्ट की ओर, दैट इज इंटरेस्ट। सर आप सबको मालूम है कि जब भी कोई कंपनी, आपने नोटिस करा होगा, जब भी मैं कोई कंपनी डिबेंचर से इशू करवाता हूं तो मैं आगे लिखता हूं ट्वेल्व परसेंट, टेन परसेंट, और ये क्या होता है? Coupon rate. कूपन रेट का मतलब क्या होता है? इतना कंपनी आपको क्या देगी? इंटरेस्ट। तो अगर इंटरेस्ट दे रही है तो इंटरेस्ट की एंट्री क्या होगी? देखिए इंटरेस्ट की एंट्री क्या होती है, क्योंकि कंपनी के लिए इंटरेस्ट एक एक्सपेंस है तो कंपनी यहाँ पे इंटरेस्ट को डेबिट करेगी टू डिबेंचर होल्डर, और यहां पर एक कॉन्सेप्ट और आएगा टीडीएस पेबल। याद रखना कंपनी जब भी अपने डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट देती है और अगर क्वेश्चन में टीडीएस के बारे में मेंशन्ड है तो वो टीडीएस डिडक्ट कर लेती है, ठीक है ना। क्या करती है? टीडीएस डिडक्ट कर लेती है, टीडीएस पेबल। अब ऐसे एग्जाम्पल ले लेता हूं, मान लो बारह परसेंट डिबेंचर है एक लाख के, तो कंपनी को बारह हजार रुपये का ब्याज देना, और मान लो टीडीएस का रेट है टेन परसेंट। अब इसका मतलब समझो क्या है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इंटरेस्ट तो कंपनी को पूरा बारह हजार ही देना है। वो अलग बात है कि सरकार कहती है कि दस परसेंट का तुम टीडीएस काट के हमें दे देना, बाकी तुम इन लोगों को दे देना, खत्म। सर अब क्या करते हैं हम लोग, अगली एंट्री जो होती है वो होती है इनको पे करने की, यानी कि debenture holder debit to bank, ठीक है, दस हजार आठ सौ रुपये आप टीडीएस पे करने की एंट्री करो। पहले डिबेंचर होल्डर को पे करने की एंट्री करो, फिर TDS payable debit to bank, क्या सरकार को टीडीएस भी पे कर दो, और फिर इस इंटरेस्ट को पी एंड एल से क्या राइट ऑफ कर लो, P and L debit to interest बारह हजार रुपये। क्या मेरी बात समझ आई? So simple. और ये एंट्री क्या कंपनी हर साल पास करती रहेगी जब तक आपके डिबेंचर आउटस्टैंडिंग है। सर अगर ये सेमी एनुअल हो तो मान लो मान लो कंपनी जो है वो डिबेंचर पे इंटरेस्ट सेमी एनुअली दे रही है, तो साल में कितनी बार? दो बार। प्लीज सुनते रहना, ये एंट्री हाफ अमाउंट से हो जाएगी, ये एंट्री हाफ अमाउंट से हो जाएगी, साल में एक बार। पहले तो छह महीने बाद ये करेंगे, फिर छह महीने बाद दोबारा करना, लेकिन पी एंड एल वाली एंट्री याद रखना एक ही बार करते हैं क्योंकि वो ईयर एंड में होती है। तो जितनी बार आपने इंटरेस्ट दिया होगा एक साथ debit to P and L चला जाएगा। इसका मतलब सर आप ये कह रहे हो कि इंटरेस्ट ड्यू की एंट्री दो बार होएगी, पेमेंट की एंट्री दो बार होएगी, लेकिन इंटरेस्ट को राइट ऑफ करने की एंट्री मात्र एक बार होएगी। And that's all with interest. क्या यहां तक क्लियर है? Yes sir. सर आखिरी टॉपिक जो हमारा इस चैप्टर में है वो है राइटिंग ऑफ ऑफ डिस्काउंट। याद रखना एक कंपनी जब भी डिस्काउंट देती है अपने डिबेंचर होल्डर्स को तो वो डिस्काउंट को क्या करना होता है, राइट ऑफ करना होता है अपनी किताबों से ना। ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि प्रैक्टिकली जब भी हम मान लो पूरा तीन साल का या चार साल का क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपको हर साल डिस्काउंट कितने से राइट ऑफ करना होगा ये आना चाहिए। तो इसमें मुझे आपको दो चीजें सिखानी होती है, एक अमाउंट जो हर साल राइट ऑफ होगा और एक उसकी जर्नल एंट्री। ठीक है जी, दो चीजें मुझे सिखानी है। देखिए जर्नल एंट्री तो राइट ऑफ की बड़ी आसान होती है, बताओ क्या होगी? P and L debit to discount on issue, खत्म। जर्नल एंट्री तो सिंपल है क्योंकि राइट ऑफ किससे करना है, पी एंड एल से, तो entry P and L to discount कर देंगे। सारी गेम किस पे आ जाती है, अमाउंट पे। तो बेटा जी अमाउंट कैसे आता है, इसके लिए हमारे पास मेथड का नाम है लमसम इंस्टॉलमेंट मेथड।
लमसम इंस्टॉलमेंट या लमसम पेमेंट मेथड भी लिख सकते हो, लमसम पेमेंट मेथड। और दूसरा मेथड जो होता है ना उसको बोलते हैं इंस्टॉलमेंट मेथड। इसको एक और नाम देते हैं प्रोपोर्शनेट मेथड। तो अब मैं आपको ये दो मेथड सिखाने जा रहा हूं। अगर ये दो मेथड आपको आ गए, ये ISSUE OF DEBENTURE का चैप्टर खत्म। ठीक है सर, अब लिखो जरा। सबसे पहले लमसम पेमेंट मेथड, ये तो सबसे इजी मेथड होता है। पहले मैं आपको मेथड का मतलब समझाता हूं। लमसम पेमेंट का मतलब समझो क्या। मान लो कंपनी ने आज 10 लाख 12% डिबेंचर इशू करे एट 5% डिस्काउंट, यानी कि मोटा मोटी तौर पे कंपनी ने सीधा सीधा अपने डिबेंचर होल्डर को पचास हजार रुपए का डिस्काउंट ऑफर कर दिया। सिंपल, ठीक है सर। और इन डिबेंचर्स को रिडीम किया जाएगा लेट्स से आफ्टर 5 इयर्स, यहां रिडीम करना है, वो भी कैसे, लमसम रिडीम करना है, यानी कि रिडम्पशन आपको कब करनी है, 5 साल बाद, और लमसम करनी है। मैं एक जो सवाल पूछूंगा उसका जवाब देना, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको पहले लॉजिक देने की कोशिश करूंगा। जो बच्चे समझ जाएंगे उनके लिए तो अगला मेथड और भी आसान होने वाला है। देखो कैसे। आप मुझे एक बात बताओ, हम लोगों ने ना ACCOUNTS में कॉन्सेप्ट पढ़ा था मैचिंग प्रिंसिपल। मैचिंग प्रिंसिपल क्या कहता है, खर्चा शुड मैच द रेवेन्यू, यानी कि जो भी आप राइट ऑफ करते हो क्या उसके बेनिफिट से मैच करना चाहिए। दोस्तों अगर आप इसको 5 साल बाद राइट ऑफ करोगे, मतलब 5 साल बाद रीपे करोगे, तो क्या मैं ये मान के चलूं हर साल आपने उस कंपनी ने 5 लाख रुपए पूरे यूज करे हैं? यस सर। तो क्या हर साल बेनिफिट बराबर लिया तो राइट ऑफ भी बराबर करेंगे। तो लमसम पेमेंट मेथड तो सबसे लल्लू मेथड है। वो क्या कहता है कि जो भी डिस्काउंट है ना, divide by life of the debenture, क्या आप राइट ऑफ करो, यानी कि हर साल 10,000 रुपए राइट ऑफ कर दो। कई किताबें इस लमसम पेमेंट मेथड को इक्वल इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोलती है। आवाज मारो, इक्वल इंस्टॉलमेंट मेथड मतलब बुक्स कहती हैं कि भैया आप इक्वली राइट ऑफ करो। क्या बोला? आप इक्वली राइट ऑफ करो एवरी ईयर। बोलो इक्वली राइट ऑफ करो हर साल। मतलब ये कि हम ये चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि आप अपने डिस्काउंट को हर साल ten ten thousand rupees equally write off कर दो। ठीक है जी, हर साल ten ten thousand rupees equally write off कर दीजिए, ये हम चाहते हैं। एक बार रिपीट करो, एवरी ईयर हम राइट ऑफ कितना करेंगे? दस हजार हर साल राइट ऑफ करेंगे। तो आप मुझे बताओ इसकी एंट्री क्या बनेगी? वेरी सिंपल, हम लोग क्या करेंगे, ईयर एंड पे P and L debit to discount ten thousand rupees every year. हर साल के एंड में हम दस हजार रुपया राइट ऑफ करते जाएंगे, बस खत्म। एवरी ईयर के एंड में दस हजार रुपए की आप एंट्री पास करते जाओ तो क्या पांच साल में क्या ये पूरी तरह से राइट ऑफ हो जाएगा? So simple. I am hoping for everybody is clear this. Very good यार, ब्यूटीफुल। अब चलते हैं वापस, क्या यहां तक क्लियर है? तो ये हमारा था लमसम पेमेंट, जिसको हम इक्वल इंस्टॉलमेंट मेथड भी कहते हैं, जो ये कहता है कि एवरी ईयर आपको इक्वली राइट ऑफ करना है, बात खत्म। ठीक है जी। अब आ जाते हैं यहां पर प्रोपोर्शनेट मेथड। प्रोपोर्शनेट मेथड का मतलब होता है कि आप हर साल राइट ऑफ तो करेंगे, नॉट इक्वली, इक्वली नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे मैं बताता हूं। इस मेथड में ना ये कहा जाता है कि ये मेथड कब लगता है, जब कंपनी अपने डिबेंचर्स को बीच बीच में, जैसे पांच लाख टोटल लिया था ना, एक लाख रुपया अगले साल रीपे कर दिया, फिर दो लाख अगले साल रीपे कर दिया, समथिंग लाइक दिस। तो इसमें ये लोग क्या कर रहे हैं, हर साल कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ क्या करते जा रहे हैं, रीपे करते जा रहे हैं, जिससे क्या होगा, अगर ये हर साल कुछ अमाउंट रीपे कर देंगे दोस्तों, तो क्या बैलेंस अमाउंट कम होता जाएगा, बेनिफिट कम होता जाएगा। तो इसीलिए राइट ऑफ भी इक्वल नहीं होना चाहिए। मैं आपको समझाता हूं, आपको समझ आएगा थ्रू वन एग्जाम्पल। ठीक है ना। इधर देखो अब सर, इसमें फिर बता तो, तो करना क्या, कुछ नहीं करना, equal instalment method, amount of discount निकालो, डिवाइड बाय लाइफ करो, जो आएगा हर साल राइट ऑफ करते जाओ, खत्म, फिनिश। ठीक है सर, ठीक है सर। अब इस पे आ जाते हैं, ठीक है ना, प्रोपोर्शनेट मेथड बोल दो इसको, ठीक है ना, प्रोपोर्शनेट मेथड बोल दो, आप इसको क्या कहते हैं प्रोपोर्शनेट मेथड भी बोल सकते हो, आप इसको इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, है ना। इधर देखो जरा सारे, सपोज करो एक्स लिमिटेड इशू करती है 9% डिबेंचर 100 रुपए each at discount of 10%। X limited ने इशू करा 9% डिबेंचर 100 रुपए each at discount of 10%, ठीक है ना। और नंबर ऑफ डिबेंचर भी लिख लेते हैं दस हजार, दस हजार डिबेंचर 100 रुपए ईच डिस्काउंट ऑफ 10%। अगर 10,000 इंटू 100 करोगे तो 10 लाख रुपए के डिबेंचर इशू हुए और हमने कितना डिस्काउंट दिया, 10% डिस्काउंट दिया। कोई सिंपल है बिल्कुल, ठीक है। लिखता है रीपेबल एज फॉलोज। हम इसको रीपे कुछ इस तरह से करेंगे, यहां पे लिखेंगे year and 1 2 3 4 and 5। 2 lakh यहां दे देंगे, 2 यहां दे देंगे, 2 यहां दे देंगे, 2 यहां दे देंगे, 2 यहां दे देंगे और पूरा 10 लाख उतर जाएगा। इसका मतलब यहां पर ये लोग एक साथ लमसम पेमेंट ना करके क्या हर साल 2-2 लाख रुपया पे करने की बात कर रहा है, ठीक है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जरा दिमाग लगाना। देखो मैं पहले लॉजिकली समझा रहा हूं, आपको पूरा क्लैरिटी समझ आएगी। जीरो पीरियड पे कंपनी ने पैसा कितना उठाया, 10 लाख। फर्स्ट ईयर के एंड में आपने 2 लाख पे कर दिया, तो यहां आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट क्या 8 लाख बचा, फिर 6 बचा, फिर 4 बचा, फिर 2 बचा और एंड में आते आते क्या ये अमाउंट निल हो गया। यही हुआ ना। इसका मतलब अगर ध्यान से देखो तो पहले साल कंपनी ने पूरा कितना यूज करा, 10, और फर्स्ट ईयर के एंड में 2 देने के बाद सेकंड ईयर में कितना यूज करा, 8, थर्ड ईयर में कितना यूज करा, 6, फोर्थ ईयर में कितना यूज करा, 4, फिफ्थ ईयर में कितना यूज करा, 2। बेटा जी हर साल जो आप अमाउंट यूज कर रहे हो क्या वो घटता जा रहा है? यस यस। तो हर साल बेनिफिट भी घटता जा रहा है, तो हर साल एक्सपेंस भी क्या प्रोराटा बेसिस पे घटता जाएगा। अच्छा, तो सर आप ये कहना चाह रहे हो कि हम यहां पे क्या करेंगे, प्लीज ध्यान से सुनेंगे। यहां पे हम लिखेंगे ईयर 1 2 3 4 5, यहां पे लिखेंगे अमाउंट यूज्ड। हम यहां पे लिखेंगे फर्स्ट ईयर में आपने जो पैसा यूज करा वो पूरा 10 लाख था, फर्स्ट ईयर के एंड में आपने अगर दो वापस कर दिया तो सेकेंड ईयर में आपने आठ यूज करा, फिर छह, फिर चार, फिर दो, यानी कि आपने जो पैसा इस्तेमाल करा वो कुछ इस प्रकार था, दस आठ छह चार दो। ठीक है सर, अब इसका सम टोटल कर लेते हैं, अट्ठारह चौबीस और ये तीस लाख आ गया हमारे पास। ये आपने पैसा यूज करा। अब आप यहां पे लिखेंगे टोटल पैसा कितना यूज हो गया, मतलब रेशो बनानी है ना, इसलिए ऐसा करना पड़ रहा है। अब यहां पे लिखो वेट्स, वेट्स क्या होंगे, दस बटा तीस, आठ बटा तीस, छह बटा तीस, चार बटा तीस, दो बटा तीस। प्लीज सुनते रहिएगा, वेरी सिंपल। अब आप यहां पे लिखो डिस्काउंट कितना राइट ऑफ हुआ। देखो कितना आसान है, आपका टोटल क्वेश्चन में जो डिस्काउंट आपने दिया था वो था दस परसेंट, यानी कि दस लाख का दस परसेंट, एक लाख रुपया आपने डिस्काउंट दिया। क्योंकि आपने बेनिफिट्स अलग-अलग रेशो में लिए हैं तो हर साल राइट ऑफ भी क्या अलग-अलग होगा? बिल्कुल। कैसे सर? दस बटा तीस इंटू कितना, एक लाख, ये पहले साल राइट ऑफ होगा। आठ बटा तीस इंटू एक लाख दूसरे साल राइट ऑफ होगा। छह बटा तीस इंटू एक लाख तीसरे साल राइट ऑफ होगा। चार बटा तीस इंटू एक लाख चौथे साल राइट ऑफ होगा। दो बटा तीस इंटू एक लाख क्या पांचवें साल राइट ऑफ होगा। इसका मतलब हर साल जो अमाउंट राइट ऑफ किया जाएगा क्या वो रिड्यूस होता चला जाएगा, यस और नो? हर साल अमाउंट जो राइट ऑफ होगा क्या वो रिड्यूस होता चला जाएगा, यस और नो? बिल्कुल सर। तो यहां पर हम लिख देंगे कि हर साल आपको कितना अमाउंट रिड्यूस करना है, ये हमारा इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। क्या मेरी बात सबको समझ में आ गई? एंड दैट्स ऑल। क्या ये खत्म हो गया सर? बिल्कुल खत्म हो गया, बस इतना ही हमें करना था। क्या मेरी बात सबको समझ में आ गई, यस और नो? सो ये होता है बेटा इंस्टॉलमेंट मेथड। कमन, क्या होता है इंस्टॉलमेंट मेथड? अब बच्चा कहता है कि सर जरूरी थोड़ा है कि हम इसी तरह से हर साल इक्वली रीपे करेंगे। बिल्कुल सही। तो सर अब एक क्वेश्चन और करते हैं, अगर वो समझ आ गया। अच्छा एक बार दोबारा मुझे इस क्वेश्चन का आंसर देना। ये जो अमाउंट आएगा पहले साल का, मान लो तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस आ गया, ये वो अमाउंट है जो पहले साल राइट ऑफ होगा, यानी कि P and L debit to discount first year में जो राइट ऑफ होगा तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस, ये amount P and L to discount second year में राइट ऑफ होगा, ये amount P and L to discount third year में राइट ऑफ होगा, ये फोर्थ ईयर में राइट ऑफ होगा, ये फिफ्थ ईयर में। सबसे ज्यादा राइट ऑफ फर्स्ट ईयर में होगा। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा आपने पैसे का इस्तेमाल भी क्या फर्स्ट ईयर में ही करा था। आउच, क्या कॉन्सेप्ट निकला। ठीक है, दोबारा से लास्ट क्वेश्चन है। एक्स लिमिटेड ने इशू करा nine percent rupees hundred debenture, मान लो टोटल नंबर है टेन थाउजेंड, एट 96%। अब कई बार क्वेश्चन की लैंग्वेज ऐसी आ जाती है, एट 96% का मतलब होता है 4% डिस्काउंट, ठीक है। Repayable as follows, year end 1 2 3 4 5। अब इधर देखना, बड़ा इंटरेस्टिंग सा अमाउंट है। मान लो फर्स्ट ईयर के एंड में आपने कुछ दिया ही नहीं, सेकेंड ईयर के एंड में भी आपने कुछ नहीं दिया, थर्ड ईयर के एंड में अचानक 5 लाख दे दिया, फिर यहाँ 3 दे दिया, यहाँ 2 दे दिया, यानी कि आपने 10 लाख का लोन ऐसे पे करा। कुछ भी हो सकता है ना, आप समझो दिमाग लगा के, ठीक है सर। अब ना थोड़ा सा मेरे कहने पर ये लाइन ड्रॉ कर लो बस, आपको आदत नहीं है मुझे मालूम है, बट अगर आप ऐसा सीखोगे तो आपको कभी जिंदगी में कोई भी क्वेश्चन मुश्किल नहीं लगेगा, ठीक है ना। आपने यहां पे 10 लाख लिया, फर्स्ट ईयर के एंड में आपने कुछ नहीं दिया, तो इसका मतलब फर्स्ट ईयर तो आपने 10 लाख यूज करा, क्योंकि फर्स्ट ईयर के एंड में आपने कुछ दिया ही नहीं, तो सेकंड ईयर में भी क्या आपने पूरा 10 लाख ही यूज करा? Yes sir. सेकंड ईयर के एंड में आपने कुछ नहीं दिया, तो क्या यहां पर भी आपने 10 लाख यूज करा? इसका मतलब फर्स्ट ईयर में भी 10 यूज करा, सेकंड ईयर में भी 10 यूज करा और थर्ड ईयर में भी 10 लाख यूज करा। थर्ड ईयर के एंड में आपने 5 दे दिया, तो क्या फोर्थ ईयर में आपने 5 लाख यूज करा? बोलो यस सर। फिर यहां आपने 3 दे दिया, तो क्या यहां 2 यूज करा और यहां 2 दे दिया, तो यहां कुछ भी यूज नहीं करा। ओ माय गॉड, तो इसका मतलब 10 10 10 5 2, यस सर, 10 10 10 5 2। रेशो से कभी मत घबराना, जो मर्जी है टेंशन मत लेना। Year 1 2 3 4 5, amount outstanding 10 10 10 5 2, 37 लाख आ गया। 10 10 10 5 2 टोटल आ गया 37 लाख। क्या यहां तक ठीक है? तो ये हमारा टोटल अमाउंट आ गया, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या बनाएंगे, रेशो। रेशो क्या बनाएंगे, दस बटा सैंतीस, दस बटा सैंतीस, दस बटा सैंतीस, पांच बटा सैंतीस, दो बटा सैंतीस। बोलो दस बटा सैंतीस, दस बटा सैंतीस, दस बटा सैंतीस, पांच बटा सैंतीस, पांच, इनटू में जितना भी डिस्काउंट था। अब चेक करो डिस्काउंट कितना था सर, 10 लाख का 4%। बच्चा कहता आपको कैसे पता? क्योंकि इशू 96% पे हुआ था दोस्तों, तो डिस्काउंट कितना होगा सर? डिस्काउंट विल बी 4%, यानी कि 40,000। खत्म क्वेश्चन। इंटू चालीस हजार, इंटू चालीस हजार, इंटू चालीस हजार, ये जो भी अमाउंट्स आएंगे हर साल आप इसको पी एंड एल से क्या कर देना, राइट ऑफ कर देना। वाह, पहली वीडियो है भाई साहब जो पूरी 30 मिनट में जाके खत्म हो रही है। कमाल हो गया मेरे दोस्तों, ISSUE OF DEBENTURE आपका खत्म हो गया। कमेंट करके जरूर चलाया करो नलायको, ठीक है, कि वीडियो कैसी लगी, आपको फायदा हो रहा है 30 मिनट सीरीज का या मैं बंद कर दूं, ये जरूर बताना, ठीक है। चलो बाय बाय।